सब्सक्राइब कीजिए Gulshad Ansari चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलें और आप कोई भी वीडियोज़ मिस ना कर पाएँ।
लास्ट वीडियो में हमने vray स्काई और vray सन क्रिएट किया था और इसका रिज़ल्ट हम यहाँ तक पहुँच गए थे। इस वीडियो में हम क्रिएट करेंगे vray dome light और उसमें हम यूज़ करेंगे vray hdri। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ यहाँ पर, ये मेरा टॉप व्यू पोर्ट है और यहाँ पर मैंने ये vray सन, इसको मैंने यहाँ पर डिसेबल्ड करा दिया और एट प्रेस करेंगे, यहाँ पर ये इन्वायरमेंट एंड इफेक्ट्स ओपन हो जाएगा और यूज़ मैप को भी मैंने यहाँ से अनचेक करा दिया। अब अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ रेंडर करके, तो अब मेरे इन्वायरमेंट में कोई लाइटिंग नहीं है, फुल ब्लैक हो गया। अब हम यहाँ पर vray dome light क्रिएट करेंगे। Vray dome light क्रिएट करने के लिए आप कर, आपके पास vray टूल बार शो हो रही है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे vray dome light, या फिर आप जाएंगे यहाँ पर क्रिएट पैनल में लाइट्स, यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे vray और यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा vray लाइट और vray लाइट में आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा डोम। अगर आप मेरा कोई भी पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप वहाँ से क्लिक करके कोई भी मेरा कोर्स ले सकते हैं। और आप इसको टॉप व्यू पोर्ट में ही क्रिएट करेंगे, नहीं तो आपसे मिस्टेक हो सकती है। अगर आप फ्रंट व्यू पोर्ट में, लेफ्ट में या पर्सपेक्टिव में क्रिएट करते हैं तो आपके साथ में इसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ मिस्टेक हो सकती है। तो मैंने यहाँ पर ऐसे क्लिक करा दिया, कहीं भी टॉप व्यू पोर्ट में आप अपने प्रोजेक्ट के आसपास क्लिक करके लगा सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर ये मैंने vray dome light क्रिएट कर ली, इसको आप कहीं भी रख सकते हैं। अगर आप इसको पर्सपेक्टिव में देखेंगे तो ये डोम की शेप की लाइट्स होती है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, रेंडर करके देखता हूँ, बस vray dome light लगाई है। तो vray dome light लगाते ही हमारे पास इसमें यहाँ पर हल्की सी लाइट्स नज़र आई है। तो इसमें हम vray hdri use करेंगे और vray hdri की जगह आप इसमें vray स्काई या vray स्काई भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जब आप इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद जब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे मॉडिफाई में, यहाँ पर टेक्सचर में नो मैप लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे नो मैप, या फिर हमारे पास ऑलरेडी लगा हुआ है यहाँ पर vray स्काई, मैं इसको यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर ड्रैग करके यहाँ पर इसको मैं ड्रॉप कर देता हूँ और इंस्टेंस करा दिया सपोज करो मैंने, या कॉपी करा लिया, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप इंस्टेंस करते हैं तो दोनों में कहीं भी चेंजेस करेंगे दोनों जगह चेंजेस हो जाएंगे। ओके बटन पर क्लिक करा दिया। अब मैं अगर इसको रेंडर करके देखता हूँ तो इसमें पीछे से स्काई भी नज़र आ जाएगा।
तो आप इसमें स्काई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं स्काई। अगर आप इसमें यूज़ करना चाहते हैं कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो आप डायरेक्ट भी स्काई यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। यहाँ पर कोई भी आप vray स्काई का मैप यूज़ करके यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं और vray dome light में भी। अब हम इसमें क्रिएट करेंगे hdri. तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, इसको मैं राइट क्लिक करके क्लियर करा देता हूँ। अब मैं यहाँ पर फिर से नो मैप लिखा हुआ आ गया, नो मैप पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर जाएंगे मैप्स में, vray की कैटेगरी में जाएंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा vray hdri, इसको सिलेक्ट करेंगे, ओके बटन पर क्लिक करा देंगे। अब आपको उस फोल्डर में जाना होगा जहाँ पर hdri रखी हुई है। तो मेरे पास यहाँ पर ये एक hdri image है, ये हाई डेफिनेशन रेंज इमेज होती है। hdri की फुल फॉर्म होती है हाई डेफिनेशन रेंज इमेज। बहुत हाई क्वालिटी की इमेजेस होती है जो 360 में किसी रियल जगह पर ली होती है। तो ये आपको कहाँ से मिलेगी, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया और ओपन करा लिया, बस यहाँ पर ये आ गई। मैं आपको दिखा देता हूँ मैं ये मैंने ये कहाँ से डाउनलोड किया है। ये वाली hdri मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये वाली मैंने डाउनलोड कर रखी है और आप देख सकते हैं ये इस तरह की एक इमेज है, ऑलरेडी बनी हुई है, किसी ने कैप्चर करके यहाँ पर इसको पोस्ट किया है। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन होकर आएगी और आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास में अच्छी इंटरनेट की स्पीड है तो आप इसको हाई से हाई, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में इसको यहाँ से डाउनलोड करें। तो इसको बस डाउनलोड करके रख लेंगे फोल्डर में और फिर उसको वहाँ पर आप ओपन करा लेंगे। तो चलते हैं वापस 3ds max में। तो यहाँ पर मैंने इसमें इसको लगा दिया है। अब मैं यहाँ पर इसको रेंडर करके देखता हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर इन्वायरमेंट में पीछे ट्री वगैरह नज़र आ रहे हैं, तो इसका मतलब है अप्लाई हो गई है, लेकिन लाइटिंग बहुत ज़्यादा कम है। तो लाइटिंग को हम कैसे कंट्रोल करेंगे? लास्ट रेंडर में आपने देखा होगा काफ़ी अच्छी लाइटिंग आ रही थी जब हमने स्काई लगाया था इसमें डोम लाइट में। तो अभी हमने अगर इसमें hdri लगाई है तो यहाँ पर इसमें कुछ लाइटिंग बिल्कुल कम हो गई है। तो इसको हम कैसे कंट्रोल करेंगे? सबसे पहले तो अगर आप वेबसाइट पर ही जाके देखते हैं इस वाली वेबसाइट पर, तो यहाँ पर इसने खुद लिखा हुआ है, जिसने भी ये इमेज ली है, डायनेमिक रेंज 26 EVs। अगर आप फिजिकल कैमरा यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ फिजिकल कैमरा, तो आप वहाँ पर ये 26 वैल्यू ले लेंगे, तो वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ सही हो जाएगी लाइटिंग की। लेकिन हम अगर यूज़ कर रहे हैं vray फिजिकल कैमरा, तो उसके लिए आप सबसे पहले अगर आप लाइटिंग चेंज करना चाहते हैं तो आप अगर इसको सिलेक्ट करते हैं vray dome light को, यहाँ से हम डायरेक्ट इसमें मल्टीप्लायर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अभी मल्टीप्लायर 1 है, सपोज करो मैंने यहाँ पर इसको 30 करा दिया। अब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और इसको रेंडर करके देखते हैं।
तो लाइटिंग ज़्यादा हो गई। एक तरीका तो यह है लाइटिंग ज़्यादा करने का। अगर आप इसको नहीं करना चाहते, मैंने इसको वापस यहाँ पर करा दिया वन और मैंने यहाँ पर Vray मटेरियल एडिटर मैंने ओपन करा लिया और किसी भी खाली स्लॉट को, एम्प्टी स्लॉट को सिलेक्ट करा लिया और hdri को सिलेक्ट करके इसको यहाँ से हम यहाँ पर डाल देंगे और इंस्टेंस करा देंगे, क्योंकि जो यहाँ पर चेंज करेंगे वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। ओके बटन पर क्लिक करा देंगे। यहाँ पर ये hdri आ गई। अगर आप डबल क्लिक करके देखते हैं ये hdri यहाँ पर शो कर रहा है। अब हम यहाँ पर नीचे देखते हैं, यहाँ पर होते हैं मल्टीप्लायर hdri की प्रॉपर्टीज़ में। यहाँ पर अब अगर आप देखेंगे प्रोसेसिंग में, यहाँ पर होता है ओवरऑल मल्टीप्लायर, रेंडर मल्टीप्लायर। आप यहाँ पर भी मल्टीप्लायर डालकर देख सकते हैं। अगर मैंने सपोज करो ओवरऑल मल्टीप्लायर में करा दिया फाइव और रेंडर मल्टीप्लायर में करा दिया थ्री, ये इसको इससे मल्टीप्लाई करेगा। अब हम इसको अगर रेंडर करके देखते हैं तो अभी भी लाइटिंग सही आ रही है। अगर आप और ज़्यादा करना चाहते हैं तो वहाँ से मल्टीप्लायर को बढ़ा या घटा सकते हैं। यहाँ से आप मल्टीप्लायर को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं नीचे यहाँ पर। वापस मैं वन वन कर देता हूँ और फिर रेंडर करके देखता हूँ तो लाइटिंग फिर से कम हो गई। दो तरीके तो ये हो गए लाइटिंग बढ़ाने के, या तो आप डोम लाइट को सिलेक्ट करके यहाँ से मल्टीप्लायर बढ़ा दें डायरेक्ट, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर आप इसको मटेरियल एडिटर में रखें और यहाँ से ओवरऑल मल्टीप्लायर और रेंडर मल्टीप्लायर को घटा बढ़ा के चेंज करा सकते हैं। लास्ट है इसमें, अगर आपको लाइटिंग ज़्यादा करनी है तो कैमरा को सिलेक्ट करें, वो वाला कैमरा सिलेक्ट करें जो जिसका आपको रेंडर करना है। मैंने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर होते हैं इसमें शटर स्पीड। शटर स्पीड अगर यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो भी है इसको हम कम कर देते हैं। मैंने यहाँ पर की वैल्यू फिफ्टी और मैंने इसको किया रेंडर, तो लाइटिंग बढ़ गई। और भी ज़्यादा लाइटिंग करनी है तो आप इसको सिलेक्ट करें और 50 के बजाय सपोज करो मैंने यहाँ पर करा दिया 10 और रेंडर किया, तो जितनी आप कम के वैल्यू करते चले जाएंगे लाइटिंग बढ़ती चली जाएगी। तो आप इस तरीके से भी लाइटिंग को बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन इसमें सिंपल सबसे आसान तरीका बस यही है, आप इसको सिलेक्ट करें vray dome light को और इसके मल्टीप्लायर को यहाँ से आप बढ़ा या घटा लें, यहाँ से थर्टी रख लें या ट्वेंटी फाइव, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है जितनी लाइटिंग आपको अपने प्रोजेक्ट में दिखानी है, आप अपने हिसाब से लाइटिंग ले सकते हैं। अब बात करते हैं हम पीछे जो हमने hdri लगाई है, इसको अगर आपको रोटेट करना है तो कैसे करेंगे। अभी यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ये सन दिखा रहा है, यहाँ पर ये सन शो कर रहा है और शेडो इस साइड में आ रही है। आपको इसी तरीके से लाइटिंग नहीं लेनी है अपने प्रोजेक्ट में, आपको लाइटिंग दूसरी साइड से लेनी है, तो वो कैसे करेंगे।
तो इसको आप सिंपल तरीके से बस यहाँ से रोटेट करके कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर मटेरियल एडिटर में जाएंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप हॉरिजॉन्टल रोटेशन से इसको रोटेट करा लेंगे। अभी अगर आप देखेंगे सन आपके बिल्कुल कैमरा के सामने है, अगर आप यहाँ से कोई भी एंगल दे देते हैं तो यहाँ से ये चेंज हो जाएगा। अगर मैंने यहाँ पर 45 दिया तो 45 डिग्री पर चला जाएगा। तो एक तरीका तो यह है, यहाँ से आप दे सकते हैं कुछ भी एंगल दे के यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रोटेशन में, और उसका इफेक्ट रेंडर में पड़ेगा। दूसरा तरीका यह है, हम इसको डायरेक्ट रोटेट कर लेंगे, लेकिन रोटेट करने से पहले इसको सिलेक्ट करके आपको यहाँ पर डोम लाइट के ऑप्शन में जाकर यहाँ पर क्लिक करना होगा लॉक टेक्सचर टू आइकन। इसको मैंने लॉक करा दिया। अब हम यहाँ पर इसको रोटेट करेंगे, लेकिन रोटेट अगर आप डायरेक्ट इसको देखना चाहते हैं तो आप इंटरेक्टिव रेंडर को चला कर रखें। यहाँ पर रेंडर चल रहा है, आप एंगल स्नैप भी कर सकते हैं और अब आप यहाँ पर इसको रोटेट करा सकते हैं। अब अगर मैं इसको रोटेट कराता हूँ ऐसे तो पीछे इसी के हिसाब से रोटेट होता रहेगा जैसे भी आप रोटेट करेंगे। अब देखिए सन इस साइड में चला गया और इस साइड से ही ये सन आ रहा है तो इसी हिसाब से शेडो आ रही है। अब आप इसको अपने हिसाब से ले सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगता है वैसे ही आप इस इसको, इसको मतलब रोटेट करके रख सकते हैं। तो ये देखिए हमारे पास इस तरह का रिजल्ट आ रहा है। बाकी जब आप रेंडर की सेटिंग करके निकालेंगे तो उसका रिजल्ट उतना ही अच्छा आएगा। और आप हाई डेफिनेशन में इसको डाउनलोड करें, जो HDRI इमेज है, तो आपको एनवायरनमेंट में ये सब चीज़ें क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं अगर HDRI ना हो तो इस तरह का आपको देखने को नहीं मिलेगा और स्काई भी मिल जाएगा आपको। जो चीज़ आपको क्लाउड्स वगैरह स्काई में मिलेंगे उसी तरह का आपको स्काई मिलेगा। जो वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे दिया है वहाँ से आप बहुत सारी HDRI डाउनलोड कर सकते हैं और सभी तरह की HDRI वहाँ पर मिलती हैं। तो मैं यहाँ से रेंडर को स्टॉप करा देता हूँ। आप देख सकते हैं हमारे पास कितना अच्छा इसका व्यू आ रहा है। बहुत सिंपल सी सेटिंग के ऊपर है और जब हाई इसको सेटिंग करके निकालेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। बाकी इसमें जो इसकी सेटिंग्स हैं उसको आपको ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। डोम लाइट में जो इसमें है आप इसको एज इट इज़ रखें और बाकी सब एडवांस में आती है। अगर आप इसमें कुछ चीज़ चेंज करते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं होती चेंज करने की, बस मल्टीप्लायर ही आप अपने अकॉर्डिंग इसमें चेंज करा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में हम vray लाइट्स के जो बाकी ऑप्शंस बचे हैं वो हम सीखेंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। जब तक लॉकडाउन है अपने अपने घरों में रहें, घरों से बाहर ना जाएं, घरों पर रहकर कुछ भी सीखें, नई चीज़ करके देखें। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे सीखेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।